नमस्कार दो शक्मित्रो अब तक हैंट्वेट स्वास्तरहों मस्तरहों काईट। ओल शक्मित्रो तक हैंट्वेट स्वास्तरहों काईट। सर आपनों खुब-खुब स्वागत छे अब तक हैस्पार स्वस्त्रहों मस्त्रहों मा सव प्रतम मैं जारे बात करी के जेते व्यक्तिने मन गमतु भोजन आरोगता होई छे त्यारे खास सरीर नी अंदर नी रचना सूँछे नमस्कार दसक मित्रो आजे आपड़े एक रोग विषय माहिती लेवा जही रहे चे पने पेला हूँ तमने पेट नी अंदर कई रित नी अंदर रचना होई जेने आपड़े ए थोड़ीक तमने माहिती आपी दो तमने ज़यरे कोई पन खॉराग खाव थो तियारे तमने चाओ चो ज़यरे खोराग तमारा मोड़ामा होई चे त्यारे चाओबा नी साथे नी अंदर लाड भडती हो जैने आपने इंगलिश माना सलाइवा कहिया अलायवा अधर नियंदर थोड़ाग दाइजस्टिव एंजयम विछे लिए लिए के पाच्छ विछे खोराक नुँ पाच्छ नापड़ा माथे चरू थी जातु विछे तम्हें व्यवस्तितरी ते खोराक ने चाओ एंजे साथ लाडगरंथी मड़े तो ऐवस्तिरी थी घळवत नाड़ नियंदर दाऊ है, जाती नियंदर होई अनियंदर नियंदर हो Аझ मिनित नियंदर होजरी माँ जांई होजरी अटल का स्टमक नियंदर रोजनू 500 ml झाल्ओ एत अपत्येjakल लिटर जेतलू एसीड बनथा तो है आ उपरांद होजरी नियंदर भीजा घणा बदा यवा केमिकल्स बनता होई छे विटामिन B12 आना भीजा घणा विटामिन नी पाचंक्रिया कर आउता होई छे एक खुरांद होजरी मा थी आगडवधे अतले नाना आतरडामा प्रवेश्य छे नाना आतरवेश्य आपडवी विजफूट लामबह होए छे विजफूट अले घणी लामबी लाइन दाहे इमा उपर ननाना आतरवेश्य ना अधरू आणा डियोडिनम कैये वच्यनु जे चे चेने जेजूनम कैये और छेवाड़ानू जे चेने आपड़े आइलियम कैये एक खुराक उपर डियोडिनम मा पोचे, त्यां अपड़ा लिवर मा जे पीत बनतु है, ए पीत खुराक नियंदर बढ़े, और स्वाधुपिंड नियंदर जे पाचाक्रस बनता होई, ए खुराक नियंदर बढ़े, आतरड़ा नियं अंदर जे महिन पाचंकरिया चे शरू पीत, पाचाक्रस, और स्टमक नू एसेड छे, आतरण पदार्थो बेगा थे एने खुराक ने एकदम नाना अना टुकड़ावमा ने पाचक करिया करावता होई, और पची छेक 20 फूट नियंदर धिमे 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 करिने खुराक नू शोशन थातु है, जे ए नियंदर व अनना टार्थो अनना टार्थो प्रवेश करिया चे, अनने पाच फूट लामबू होई छे अनना उंधा यू आकार्नू होई छे आरी तने ए पाच फूट नू मोट अथाड़ू छे मढ बनावनू काम करिया चे, एननी अंदर थी खाली पाणी नू शोशन थाय चे, और प 20 फूट नानो आटाड़। और 5 फूट नो आटाड़। आपने यंदर नॉर्मल एनटोमी होईचे अनटोमी माँ अपने अजे खुब महत्वना रोग नी चेर्चा करवा जही रहे यह जे जे मोट्टा आटड़ानी छे आटड़ानी आपने साधी बासा माँ चेर्चान्दानी ब्मारी मेडिकल लेंवेज माँ खाईये अल्सरेटिव कोलाटीस लुटप महत्वन रोग थे अनने पबलिक म में के समझ मा आण आण चेर्चा कर आण अरोग विशे में महात्य आपवा जेशे चांदानी बीमारी, मोट आतेडा मामा चांदा पड़ी जाएचे, सवथी पहलु लक्षण होईचे, तमने लेट्रिन यंदर लोई जाओ अमने बराबर चे, तमने लेट्रिन जाओ, शरुवात में होगे तो आपड़े वेस्टन टोलेट नी प्रथा थाइगे चे, तो मोटे पहलु सिम्टम लेट्रिन यंदर लोई आओ, पची थोड़ा चांदा आगडवधिय ले तमने डायरिया शरु थाई, जे नॉर्मली आपड़े एक के बेवखत लेट्रिन जाता होई, दीवस मा तमने आठ्थी दस वर लेट्रिन जवानू शरु थाई, इवन रात्रिन भा बलडवाड़ा जाड़ा और पेट्नी वीट आना मेन सिम्टम छे, आउ लांबा समय थी चालू रही बे महिना तरण महिना तो तमारा बोड़ी माती धिमे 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 करें लोई ओचु थावा मंडे, लोई ओचु थावा मंडे एटले एनिम्या, एटले लोई ओचु करता एटली बदी अर्शक्ति आवी जाए, कि अमुक पेशेंटों पछी बेडरी देन पन थाई जेता होई चे, सो साओथी पेलु जेनाम जेमनी आपने तकेदारी राखवी जुए, एस सिम्टम छे लेट्रीन येंदर लोई आऊ सामानिरी ते आवा कोई सिम्टम बोडी मा देखा है, त्यारे जनरली येव बनतु है कि घरेलु उपचार फ़रू करी देवामा आवे चे, एनले लिने शूटे होचे हाँ, घरेलु उपचार अनी पाचेन पड़े एक मानियत्या जवाब दार छे, मानियत्या तो ने पन गणा अंचे लोको साचापन होईचे लेटरिन मा लोई आवे, अतले सवती पहला लोको हरसमसा नो विचार करें कि हरसमसा हास्य है, इम करीने अर्वदिक दवाव चालू करें, अथ्वा घरगरावक दवाव चालू करें, अतले अव विचारा कि मेंके गरम वस्तु खायाली दिया से, एतले ले अलोई गईऊँ जनरली गरम वस्तु खावाने लोई पड़वाने कई लागतु वड़कतु होतु नाथी लेटरिन मा लोई पड़े एमा थिकाली 50 तका केस में हरस्मसा होई चे अतर नाचानडणी बीमारी नथी केंसरनी गांट के कोई नचानड़ी होई शेके छे लोई पड़वुए अमारी पहशा मा एलार्म सिंप्टम छे घरली उकषा वे eller करीश्चा अपना क्या जी एक वाकत पिलना निदान करा हो जूए लो स्टोर को सासे करता। nowुषड आपका काुषण के अंदर पास चेक अशूर को, energetic FUCK OK करम दोसे करें आपकान के और बात लोचू आपके को अश्चा करें आपके जचांसि tube का। के का। अंदर नी बीमारी एनी पाचार खुब अगडवधी जाति हो एच पहला निदान करहो जरूरी छे पची घरल उसारवार उपर अगडवदी आपेजम जना विए के आतरलामा चान्दा पड़े तो इस चान्दा पड़वाना कारणों सो होगे तो अरोग तम्हें जुआ जाओ जाओ जाओ, सवतिपलाओं तमने एके दो के आरोग अलसरेट उपलाटिस्ट तम्हें एम गेशोगा आमे तो आना विश्यारे तो आखा सवरास्ट्रे मा जितला दर्दी ओछे आ रोग ना इतला भारत ना कोईपण सीटी आथवा कोईपण रिजियन मानना थी एल्ला माटे सवरास्ट्रे आ रोग ने लईने अवर्नेस लेयावनी खुब जरूच जरूचे अवा रोग थावनु कारण चूचे इनने पकड़े साइको ना थी पराबश अमारी बास जेतला पेशंट्स आवे चेमा रूरल एरियाना पेशंट्स खुब ओछे जे खासकरेना खेडूतो होई छे केतर मा काम करता होई छे जन्तु नाशक दवावनों छंचकाव करता होई छे जे पॉल्यूटड एटो एंवर्में जन्रली आपड़ा बोडी नी यंदर इम्मुनेटी होई छे इम्मुनेटी अटले आपड़ी रोग प्रतिगारक शक्ति तमारा शरीर मा जरे बार थी कोई पंड जीवानों अथवा वाईरस तमारा बोडी मा आवे तो आपड़ी इम्मुनेटी एनी सामें लडे अन्यान न इना करने आपड़ा आपड़ी लागे अग्यान करने अचर आपड़ी जाए अचर तमारा शरीर मा जराज अचर सामें लडवा मंडे एना करने आतरड़ वपर सूजा ओन चान्धा दावे अने ओ अटो इम्मुन डिसेस केवाई बो गडबड़ मालों रोग चे पंड आने विराम बाद फरी मड़ी शुच्छु आपने आपने आगण वधारी शुच्छु तो दर्शकमित्रों समय थ्रशे नानकडा विराम नो विराम बाद फरी मड़ीशु व्यंधत्व माटे नी विश्वस तरिय कक्षानी सारवाराब्तु सव राष्ट्रनू एक मात्र विश्वस नीय नाम एटले विंग्स आईवीफ स्पेशालिटी हॉस्पिटल एक्स्क्लूजिव इन्फर्टिलिटी माटे नू विशाड यूनिट के जियां आपनी मानसिक आर्थिक तेमद सारवार लक्षी संपूर्ण कारजी लेवाई छे आकर्षिक हॉस्पिटल नो महोल विशाड वेटिंग एरिया संपूर्ण वैग्नानिक रिते काउंसिलिंग करता स्टाफ अती आधोनेक तथा अती विशाड आईवीफ लैब ए विंग्स आस्पिटल नी खासियत छे अहीं अती नम्र, विवेकी अने सब्य स्टाफ आपने आवकार शे आप अहीं पोतिको अनुभव करशो आपनी लागणियोंने अहीं वाजा मढशे महत्तम परिणाम संपूर्ण वैग्नानिक ढबे आपना निसंतान पणानो उकेल आपना द्वारे आप चोकस कैशो कि विंग्स छे तो विश्वास छे विंग्स IVF स्पेशालिटी हॉस्पिटल नानावटी चोक, राजगोड विरामबाद आपनू स्वागेच्छे आप ते खैलक्वेर स्वस्त्रहों मस्त्र हुमा जी सर परिया आपनू स्वागेच्छे आपनी जरी ते चर्चा आगड थाई रहे एती त्यारे सामली ते एउ मानवा मावशे के शरीर में तिखु तड़ेलू जारे वधारे आपीए त्यारे शरीर माटे नुक्षान करता हुछे तो सुँ आ भाग क्या ही पण आत्रडाना चांदाने रिलेटेच्छे जेनरली तिखु तड़ेलू वधारे स्पाइसी अथवा वधारे गरम मसाला वड़ू खावाती जे चांदा पड़ता हुछे ये होजरी नी अंदर पड़ता हुछे जेने आपने पेप्टिक अल्सर कहिए छे ये खुब कॉमान बीमारी छे एतली सीरियस बीमारी पण नाथी अनने त्यराने एतली एफेक्टिव ट्रिटमेंट छे के वर्चुली 100% लोको नेमाथी साजाकरी शेकाई छे अल्सराटिव कॉलाटिस ना जे चान्दा छे ए थवा पाचर तिक्षु तड़ेलू खाऊ ये बिल्कुल जावबदार नाथी मैं तमने कजिवे प्रामाण के आना 80-90% लोको तो गामडा मा रेवा वड़ा एकदम साधो जीवन वड़ा लोको होएचे तेम छाता ये लोको ने थेई जाएचे एला मा खुराक नो कोईपण जातनो बहु वड़ारे रोल नाथी एक वख़त तमने रोग थेई जाएचे पछी ए वड़ारे ना अगडवदे एनामाटे अलेको अमुग खुराक नो रेस्ट्रिक्शन आपएचे जिमके आमा सावची उतर मिल्कम ने नड़तु होएचे द जरी दूध नहीं वाद करी तो सामानी जरी ते सरीर मा नामी मोटी पण का एक बिमारी आवेड़े पहला पेला आमेली सोजेस करें के तमने दूध पी वह येस अने शर अतिया नाजेरी ते में वाद करी के आरोग था हो आचे तयारेमा कोई एज लिमिट छे पर प्यूम्छ जेते उंबना व्यक्तिने जाया हतो ने आरोग माँ एक सपेसिफिफिक एज अमने जोओ अमाँ तो कोईपन एज मां आरोग था था चे चाह ऑंके मैक्सिममं तमें 20-40 नी वच्चे आउता हो अन्य तमने लेट्री नेंदर ब्लड जयतू हो तो आ रोग माते अवश्या तापास्खरावी जुए आम जोवा जाओ तो पेडियाट्री कल्सेरेट्री कॉलाइटिस नाम नो पन एक रोग छे पांच वरस्थी लाइनने 20 वरस ना बाड़कों मा पन आ रोग जोवा अमाड़े छे अमारी पास सित्ते रेसी वरस ना जे ओल्ड एज ना लोख हो हो हुए एमा पन आ रोग जोवा अमाड़तो हुए छे यूज़ली 70-80% पेशेंंट 20-40 वर चेना उचे तो यंग एज नो रोग छे आ आप जहरी तिवा लाद करी की यंग एज नो आ रोगुछ तो रोग ना निदान माटे म मतलब सारवार माटे नो योगिया समय कायो गाने शेकाई समय तो जहु तमने ब्लड पड़े लेटरिन मातले तरह डॉक्टर पासे जहु जुए अनु निदान के रिते करावशु यह जुए तमने डायरिया होया जाड़ा होया अनु लेटरिन मातलो जोई यूए तातकालिक तमने डॉक्तर पासे जहु जुए हमालो को सवुथी पेला एनु 1-2 ब्लड रिपोर्ट अनु एनना लेटरिन रिपोर्ट कर रहा हुता हु इनिशली अनु जुए लेटरिन नु झाल जोओ खें रहा हो, निने लुड जोओ जोओ अमड़े, रहसी परूवरे, यहान उठी परूग जोओ जोओ आम मधे तॉरी आज रोग है वेरिवेें अन्य बेजिजीं आगेड़ा ।कोड झाल गानों कॉलोनोस्कोपी नामनों है करिया चे कोलोनोस्कोपी विश्य हूं तमने थोड़ी वदारे माहिती आपिश कोलोनोस्कोपी एतले लेटरिन भागे थी थती मोटा आतड़ा नी दुर्बीन द्वारा था पास एवा आमें पेशेंट्स ने पेला एनू आतड़ु साफ करवा माठे आगले दुर्बीन दुर्बाव पोड़ावीये छे एक दुर्बा पेली ओवर ने आट दर्स वखर लेटरिन थाई अन्य अन्ने अन्दर जे मढ़ जमा थेलो इसाफ थी जे पाची बीजे दिव से हमें पेशेंट में एनसेशेमा करिया ची जदिकरी ने पेशेंट में पेइन ना थाई लेटरीन ना भागे थी कैमेरो नाखी ने अंदर पांथ थी छाफुग जितली तपास करता हो ये स्क्रीन मा आमने अंदर नो जेकाई फोटोग्राफ छे आमने लाइव देखा तू है इना उपर थे में निदान करी शेकिये क्या सूच अंदर जे चान्दा छे जे खराबावडो भाग छे ये अमें यूजवली बायपसी लेता हो ये बायपसी लेके अंदर ती टुकडा आडबा येना आमें लबोलेटरी तपास मा मोकली आना एलोको येनू मैक्रोस्कोप मा अवलोकन करीने आमने पाको निदान आपता हो ये जा किया है करें क्रोंस्दीस नामनी बीमारी हो ये तो पां चान्दा पड़ी शेके बधामा चान्दा देखा सिये सर्काच पन बायोपसी लो आपने रीपोर्ट कराव शु अनने इना रीपोर्ट मा फाइनल आउन सेरा आवे क्या आ अलसराटी बीमारी छे एलेपछ आपन निदान फाइनल थायू, पन जेनरली अमने कोलोनोस्कोपी मा आतरडान चान्दा मड़े, एमाथी पंचानु टका केस मा अलसरेट उकुलार्टिस होईचे, खाली पांस टका केस मा बीजी बदी बीमारियो जुवा मड़ती होईचे अतियान आपे ज्यारे निदान निवाद करी त्यारे हावे सार्वार, सार्वार मादेनों स्वामानेदेते केटलो समय लापतो होईचे एक वखत तमारू निदान थाईजाएचे के हाँ, अलसरेट उकुलार्टिस चे पछे मा ट्रिक्मेंट शरू करियेचे जे नीचे नाखाली पाथी 6 cm मा होई, तो तमारे लिमिटेड पिरेड नी ट्रिक्मेंट होईचे अपन यूजुवली, अल्मोस्त बदा पेशन लाइफलोंग ट्रिक्मेंट लवी पड़ती होईचे एक वखत आपड़े ट्रिक्मेंट शरू करिये, यहना घणा बदा तबक आओँचे आपड़ी पासे सवती हडवम्मा हडवी दवा थी लएने, इन्जेक्शन्स थी लएने छता पंड कंट्रोल ना आवे, तो छेवटे मोटू-अतरु आखू, ओप्रेशन करियेने कापिन आखू पड़ें शुदीनी, ट्रिक्मेंट अवेलेबल छे पणं अपड़ी पासे आनी दरेक जातनी ट्रिक्मेंट अवेलेबल एक वखत तमा ट्रीटमेंट शरू करो, एक महिना थी डोड महिना नी अंदर बदा चांदा हील थे जाता होईशा, पेशन ने जे काई सिम्टम छे, बलीडिंग थाओ, जाडा थावा, पेट मा वेट आवी, लोई जाओ, बदा सिम्टम एक थी डोड महिनामा साव सबसाइट छेट वर समय, बदा सिम्टम मैं लोड में होईशा, बलेक आर रोग, मैं तमने कि जो चाह्माने टियूभ, आन्ने तमने दवा ल्योग, तो नमारो सुगर हमेशा दाउन रहेशे पर जो दवा छोड़ो और शुगर तरत अप थी जाशे आनो यह उच्छे, जो दवा छोड़ो तो शुगर अप थी जाशे एन्गे जीज़िघालवाली चालु होगी गोषके रिलस्टाइस दोडीज़र खराब सेखे छेखे रिलप्स, कीज़रों की था रिलेप्स थाजरीक। तो आमने डोक्तर तमने डोक्तर अमेरा दोजने आज़्ज़स करें फरीप शु दॉरमाल करी शेके छेखेछे। दर तरंट तरंट थी छाचा मेने डॉक्टर ना कॉंटेक्ट मा रहू खूब जरूरी छे एनने रेगुलर दवा लियो तो 99% लोकोंने क्यारे यामा सर्जरी करावी पड़ती ना थी, अन्कंट्रोलेबल डिसेज होए एने ज आपड़े सर्जरी करावी पड़े अचा, एका तरसरी वाहिए बच्छे वाध करतेश में डुर्बीन तपस में तो थायारे रे द्ुर्बीन तपास रेल सूँ छोम्छारे दूर्बीन तपास में चटरे कररा? में तम्हें बाद करें ते पेशन आगला दिवसे प्रिपेर करी ना लेटरी नी जगे आएथी कैमेरों नाखे नाखे न आपड़े चेक 4-5 फूत अंदर जुएएचे दुर्बीन तपास ना बेथी 3 रोल छे आ रोग ने अंदर सोथी पेल्लू के जारे पेशन्ट पेल्ली हो खताव चे जारेनू निदान अच दुर्बीन तपास थी थाईचे केमके अंदर थी आपड़े बायपसी लवानी होईचे अन्या रोग नीचे पूठना भागती शरू करीने केतलो उपर फिलायलो चे यहनी एक्स्टेंट जोवा माटे दुर्बीन तपास जरूवी चे एको खता अपड़े निदान थाईगिए ट्रिक्मेंट चालू करी पजी वरस बे वरस पजी फरी पाची दुर्बीन तपास करूँ जरूरी चे आपड़े ट्रिक्मेंट नी केतली असर आवी रही चे ए जोवा माटे जो ट्रिक्मेंट नी असर आवी होई तो अंदर नी जे चामडी चे टोटली नॉर्मल थे जवी जुए एक बे वर्ष ये फरी पाची दुर्बीन तपास रिपीट करूवी जरूवी चे सवथी महत्वनी वाद जे लोकोने आ रोग ना साथी दस वरस जेव उठाई जाये छे एननी अंदर जो आ रोग नो कंट्रोल बराबर नो होई थोड़ा थोड़ा चांदा अंदर रेता जोई तो आमाथी आतरडानू कैंसर थाई शक्ये छे एक कैंसर ना थाई इतले दस वरस पची दुर्भीन तपास करावी वारेवारे अत्ने जरूरी छे कैंसर नो सरवतनो तबको पण होई तो दुर्भीन तपास अटले के कोलोंस्कोपी सिवाई कोई पण तेस द्वारक खबर पड़ती ना थी दस वरस तमने अल्सराटी कोलाइटिस होई तो दस वरस पची कैंसर नो डिटेक्शन माटे दुर्भीन तपास करवी खुबत जरूरी छे तो ओवरोल आ रोग मा दुर्भीन तपास ए सवथी महत्वनों मुद्धों छे तमारे कोलोनस्कोपी आमा वारे वारे करा विच पड़ती रहती हुँ व्यंधत्व माटे नी विश्वस तरिय कक्षानी सार्वाराब्तु सव राष्ट्र नो एक माद्र विश्वस नीय नाम इटले विंग्स IVF स्पेशालिटी होस्पिटल एक्स्क्लूजिव इन्फर्टिलिटी माटे नू विशाड यूनिट कि जियां आपनी मानसिक, आर्थिक, तेमद सारवार लक्षी संपूर्ण कारजी लेवाई छे आकर्शिक होस्पिटल नो माहोल विशाड वेटिंग एरिया संपूर्ण वैग्नानिक रिते काउंसिलिंग करता स्टाफ अती आधोनेक तथा अती विशाड IVF लैब ए विंग्स ऑस्पिटल नी खासियत छे अहीं अती नम्र, विवेकी अने सभ्य स्टाफ आपने आवकार शे आप अहीं पोतिको अनुभव करशो आपनी लागणियोंने अहीं वाजा मढशे महत्तम परिणाम संपूर्ण वैग्नानिक डबे आपना निसंतान पणानो उकेल आपना द्वारे आप चोकस कैशो कि विंग्स छे तो विश्वास छे विंग्स IVF स्पेशालिटी हॉस्पिटल नानावटी चोक राजगोट विरामबात आपनुँ स्वागच्छे दर्शक मित्रो अपतिक हेल्टबे स्वस्त्र हो मस्त्र हो मा अगें सर आपनुँ स्वागच्छे अतियार ना जेरिते आपनी सर्चा थाई रही चे त्यारे मने अतियारना एक प्रश्म पुछवानु मन्थाई छे के सामने दिते आपे जनाविव के आ रोग यंग एज नो रोग छे त्यारे जेते स्त्री मातरुत्व धारन करे प्रेग्नेंच लेडी ने कही रिते आसर करता था शक्या खुब महात्वाना क्वेश्चन चा जे रिते मैं तमने वाद करिये रिते आ रोग 20-40 वरश्मा खुब कोमन चे जारे कोई स्त्रीन आ रोग थयो होई तो आने प्रेग्नेंसी राखवामा जो आ रोग एक्टिव होई तो आने अल्रेडी आंदर चांदा होई ब्लीडिंग थतू होई तो आने प्रेग्नेंसी राखवामा तकलीप पड़ी शक्या चे ले प्रेग्नेंसी राखता पहला पहला इक वकहता रोग ने का बुमा खुब जरूरी इग वकहता रोग बुमा वी जए प्रशी पंड समर्हे ठमारा रोग ने कास मडी ने कारू जुए के अमारे प्रेगनेंसी राख वी जे तिम्के आ रोग मा कामे जया मुग मेडिसिन साप्यए उप़ी ज़ये तका तंमरा बाड़कने मेडिसीन खुब नुक्षान कारक नेऊड़ूए सक्क्येश उनला अमयें चेंच करिये नहां सएफ मेडिसीम में चेंच करिये और एना पछें तम्हें प्रेगनसी राखी छको प्रेग्ननसी पच्छी आ रोग थोड़ो वकर्तो होई चे पड़ एना माटे अगेन मेडिसीन आ डोज मा फेरफार करोरले यूजुवली वांदो आउतो नथी पड़ प्रेग्ननसी प्लान करता पेला तमरे तमरे डोक्टर में मड़व खुबत जरूरी चे जथी करी ने टाइम सर मेडिसीन चेंज करी शक्ये और बाड़क मा कोई खोड़का पड़ ना आवे जेते स्त्रीज यारे मातरूत विधारान करेने तेने पोजिटिव होई छे रोग त्यारे एनी असरे ना बाड़क उपर थाई सके वार्चामा मड़े के एव कई थाई सके खरूरी आ रोग नो वार्चामा आवानो चांस छे पन प्रेक्टिकल ये जुवा ना थी खाली मदर अच्पा खाली फादर ने होई तो बाड़क मावना चांस 1-2 परसंट होई छे नॉर्मल पोपिलेशन करता वधार चांस छे पन एटले जो तमने रोग होई अने तमने रोग होई अने तमने बाड़क ने लेटरीन माँ बलड आवे तो अवस ये चेकप कराऊ ज अने रोग खाली मोटा आतरढ़ ने असर करे चे हून ponzin, ये अन्तर आतरढ़ ने अन्तर शोजाने कारणेज जे advocating आपेमिकलव्य फइदा थाई आप् हाल года माजेता होई ़िचे अमुक लोकोने वाड खरी जेता होई छे, आंखमा लाला शावी जयी जया नम्हें केरेटाइटिस आत्वा कंजल्टिव एटिस कहीए छे मोटे बाग लोकोने सांधान दुखावां थही जयता होई छे अमुकलोगोगोने spine माइफेक्त करते होई छे अपनों करोड रजी ज़े एंदर सोजोवावी ज़े अमुकलोगोने liver नो शोजोवावी ज़े अमुकलोगोने pancreate artist है अमुकलोगोने skin उपर गुमड़ा जेवा लिजन निकरता होई छे स्टिर्यों ने गणियों काथ ब्रेस नी अंदर एपसेश लगे रसी भरे जाता होई तो आ एक मल्ती सिस्टम रोग छे आतड़ू एक हाली आनो स्टार्टिंग पॉइंट छे जो एक कंट्रोल मा नार है अने आगडवदे तो आतड़ा थी आगडवदे ने बीजी बोड़ी नी कोई पन सिस्टम ने एफेक्ट करी सके जाए जहां सोधी आ रोग आतड़ा पूर्टो स्विमिच थे त्यां जेने डामी देओ खुबज जरोगी चे आ रोग नो लास्ट स्टेज उसन थे लास्ट स्टेज मा जो खुबज रोग अगडवदे कि उतो पेशेंट ना बोड़ी माते एक्दम ब्लड आओचु थे जए जए ना बोड़ी माते प्रोटीन आओचु थे जए पेशेंट 15-20 किलो और वेट उचु थे जए तो यहां बैड़ो जए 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 जिए जए जोगव पेशेंट थे जए जए जोड़ी माती उपापन ना थाइ शाय शाकया, ने आ कंडिशन मा एमनों जान बचावाँ माते एमनों आख़ु पूट निए मोटा आटाडव काट करीना को फर्तु हुआ जए जए पाऊ जए नो फोट आपना तबग कामा बधी जरीते कंट्रोल करो अत्यारना मेडिकल साइंस पासे उपलाबता चाहता हुआ येस सर आपनो खुब खुब अभार खास्तों मारा दर्शक मित्रों ने महित्गार करवा बदल त्यारे दर्शक मित्रों कारेकरन ना अंतमा हुँ आपना माटे हेल्थ टिफ लहने आवती हुँचू त्यारे आजमी हेल्थ टिफ अमारा दोक्टर तरफ दर्शक मित्रों ने खाली एकजवस्तों जणावाने के लेट्रिन मा आउत्यू बलड दरेक वक्त हरसमसा थी नथी ह खास तमरा डोक्टर पासे जेने चेक अप कराओ थैंक्यू तो दर्शक मित्रों आज हे जया रहे आपे है अज तरसमजानी माहीती मेड़ वीशे त्यारे परी थी नवा वीशे साथे हुँ आपनी समक्त खाजर रही स्तिया सुदी मने रज्जा आपको उने जोता रहो अब तक साथे थन्यवाद